राष्ट्रपति चुनाव 18 जुलाई को होने हैं और विपक्ष की ओर से यशवंत सिन्हा को उम्मीदवार बनाया गया है। उनकी उम्मीदवारी में congress नेता मल्लिकार्जुन खड़गे और ncp चीफ sharad pawar की अहम भूमिका रही थी। ऐसे में Uddhav Thackeray की पार्टी अगर द्रौपदी मुर्मू को चुनाव में समर्थन देती है तो विपक्षी दलों से उसके रिश्ते बिगड़ना तय है। Maharashtra में सत्ता गंवा चुकी शिवसेना के सामने अब एक नई मुश्किल आ गई है। पार्टी के 18 लोकसभा सांसदों में से 13 ने राष्ट्रपति चुनाव में एनडीए की उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू को समर्थन देने का फैसला किया है। सांसदों के इस फैसले से शिवसेना की मुश्किलें बढ़ सकती है, क्योंकि पहले ही बागी विधायकों की वजह से उसे सत्ता से हाथ धोना पड़ा था। अब सांसदों ने एनडीए उम्मीदवार का साथ देने का ऐलान कर दिया है। शिवसेना सांसद गजानन कीर्तिकर ने बताया कि उन्होंने अपने सामूहिक फैसले की जानकारी Uddhav Thackeray को भी है। इससे पहले शिवसेना सांसद और मुख्य प्रवक्ता sanjay raut ने दावा किया कि लोकसभा में पार्टी के 18 सदस्यों में से 15 ने शिवसेना प्रमुख Uddhav Thackeray के निजी आवास मातोश्री पर हुई बैठक में हिस्सा लिया। उन्होंने इस संबंध में कोई ब्यौरा नहीं दिया। Maharashtra में 18 लोकसभा के सांसदों के अलावा केंद्र शासित प्रदेश दादरा एवं नगर हवेली और दमन एवं दीव से कलाबेन डेलकर भी शिवसेना सांसद हैं।
बॉस ने मीटिंग बुलाई।
क्या यार, आदमी की तकलीफ को तो समझो। बार बार उठो बैठो उठो बैठो।
जनाब, तकलीफ उठने बैठने की नहीं, तकलीफ बवासीर की है।
बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आयुर्वेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार। अभ्युदय पाइल्स लेजर हॉस्पिटल, लोहार समाज भवन के पीछे, महापुष्प सोसाइटी, शताब्दी नगर चौक से मनीष नगर रोड, नागपुर। कॉल और विजिट करें www.pilesfistulacure.com।